ये रिश्ता क्या कहलाता है कि सेट पर जब पहुंचे Audition देने shoaib ibrahim, आखिर क्यों Audition रूम से Shoaib को निकाला गया बेइज्जत करके? हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly, मैं हूं आपके साथ Rajni Dubey. Shoaib Ibrahim TV industry के एक जाने माने एक्टर माने जाते हैं। आज उन्हें ना नेम की ज़रूरत है ना फेम की। अभी हाल में ही उन्होंने झलक दिखला जा किया और यूट्यूब दुनिया के जाने माने सेलिब्रिटी भी माने जाते हैं shoaib ibrahim. लेकिन shoaib ibrahim के बारे में एक बात है जो शायद आपको नहीं पता होगा। जी हाँ, ये रिश्ता क्या कहलाता है के लिए उन्होंने Audition दिया था, लेकिन Audition रूम से उन्हें बेइज्जत करके बाहर निकाल दिया गया। आखिर क्या थी ऐसी वजह जिसकी वजह से Rajan Shahi को नहीं पसंद आए थे shoaib ibrahim? अब shoaib ibrahim ने अपने स्ट्रगल के दिनों को याद करते हुए बहुत बड़ा शॉकिंग खुलासा किया है और जिसे सुनने के बाद फैंस भी काफ़ी ज़्यादा परेशान और हैरान हैं। दरअसल shoaib ibrahim ने फैजल शेख के साथ बातचीत में अपने स्ट्रगल के दिनों को याद करते हुए एक शॉकिंग खुलासा किया। Shoaib ने बताया कि उनकी मां का सपना था कि वो स्क्रीन पर नजर आए, लेकिन पिता चाहते थे कि वो इंजीनियरिंग करें। इस बीच उन्होंने Rajan Shahi के टीवी शो ये रिश्ता क्या कहलाता है के लिए Audition दिया था। ये बात 2007 और 8 की है, लेकिन उन्हें Audition रूम से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। shoaib ibrahim ने अपने स्ट्रगल के दिनों को याद करते हुए बताया कि किस तरह से ये रिश्ता क्या कहलाता है कि Audition रूम से उन्हें बाहर निकाल दिया गया। shoaib ibrahim ने कहा, उस वक्त मुझे काफ़ी ज़्यादा बुरा लगा, मुझे बहुत हर्ट हुआ और मैंने अपने पापा से जाकर कहा कि मैं मुंबई में रहूँगा, इंजीनियरिंग करूँगा और स्ट्रगल भी करूँगा। मैंने उस वक्त ठान लिया कि मैं कुछ करके रहूँगा, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा पेनफुल था। तो इस तरह से shoaib ibrahim ने खुलासा किया कि वो नैतिक के किरदार के लिए ये रिश्ता क्या कहलाता है शो का Audition देने पहुंचे थे, लेकिन उन्हें Audition रूम से ही बाहर निकाल दिया गया, जो उनके लिए काफ़ी पेनफुल था। अब shoaib ibrahim ने जो ये खुलासा किया है उसके बाद फैंस काफ़ी ज़्यादा शौक है, क्योंकि shoaib ibrahim टीवी इंडस्ट्री के एक जाने माने एक्टर माने जाते हैं। उन्होंने काफ़ी हिट शो दिए हैं, उसके बावजूद उन्हें ये रिश्ता क्या कहलाता है शो के Audition रूम से बाहर निकाल दिया गया था, जो काफ़ी ज़्यादा इंसल्टिंग था। वेल, इसमें आपको क्या कुछ कहना हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।